NCERT की पाठ्यपुस्तक के सेकंड चैप्टर स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता का छब्बीसवां क्वेश्चन देखिए। किसी समांतर पट्टिका संधारित्र की प्रत्येक पट्टिका का क्षेत्रफल 90 सेंटीमीटर स्क्वायर है और उनके बीच पृथक्करण 2.5 मिलीमीटर है। 400 वोल्ट संभरण से संधारित्र को आवेशित किया गया है। अब इसके ए पार्ट में हमें पूछा है कि संधारित्र कितनी, कितना स्थिर विद्युत ऊर्जा संचित करता है। बी में पूछा गया है कि संधारित्र की पट्टिकाओं के बीच स्थिर विद्युत क्षेत्र में संचित ऊर्जा समझकर प्रत्येकांक आयतन में ऊर्जा यू ज्ञात कीजिए और हमें यू और ई के मध्य संबंध भी स्थापित करना है। इस क्वेश्चन के अंदर देखिए हमें पट, समांतर प्लेट पट्टिकाओं का जो क्षेत्रफल है वो दे रखा है 90 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसे हम मीटर में कन्वर्ट कर देते हैं तो 90 into ten the power minus four metre square इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। इसके साथ में हमें दोनों पट्टिकाओं के बीच की जो डिस्टेंस है वो भी हमें दे रखी है डी बराबर 2.5 मिलीमीटर। इसे हम 2.5 into ten the power minus three metre put कर सकते हैं। इसको हमने मीटर में कन्वर्ट कर लिया है। अब देखिए हमें इसके साथ में ये बता रखा है कि इस समांतर प्लेट संधारित्र को हम 400 वोल्ट के संभरण से संयोजित कर रखा है। तो देखिए इसके ए पार्ट में हमें पूछा है संधारित्र की प्लेटों के मध्य संचित विद्युत स्थितिज ऊर्जा। विद्युत स्थितिज ऊर्जा को हम यू से लिख रहे हैं जो कि एक बट्टा दो सी वी स्क्वायर की फॉर्म में लिखी जा सकती है। ये जो सी है इसे हम संधारित्र के लिए A epsilon naught upon D से पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए, यू बराबर एक बट्टा दो A epsilon naught upon small D into में वी स्क्वायर। हमें ए डी वी सबकी वैल्यू दे रखी है, सबका मान पुट कर देंगे हम एक बट्टा दो। ए की वैल्यू हमारे पास में है ninety into ten the power minus four. Epsilon naught की वैल्यू हम जानते ही हैं आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह अपॉन स्मॉल डी। इसकी वैल्यू हमें two point five into ten the power minus three दे रखा है। वी स्क्वायर, वी की वैल्यू है 400, तो 400 गुणा 400 आ जाएगा, स्क्वायर है इस वजह से। क्लियर।
अब जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे पास में इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। देखिए मैं यहाँ से एक संख्या पहले रखा जो पॉइंट है वो हटा देता हूँ, तो यहाँ से जब पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो ऊपर लगा देंगे। अब देखिए इस 25 को 2 से गुणा करेंगे तो 50 हो जाएगा। 25 को इस 2 से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, 50। अब 50 का जीरो तो कट जाएगा। अब इस 50 को हम इससे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास में आ गया 80। कितना आ गया, 80 आ गया। अब हमारे पास में देखिए जो वैल्यूज है उनको देखो, यहाँ से मैं 9 रख लेता हूँ, यहाँ से 8.854 रख लेता हूँ, यहाँ से 4 और यहाँ से 8। अब हमारे पास में 10 की घातें कितनी रह गई है वो देख लीजिए। 10 की घात एक घात तो यहाँ से निकल कर आ रही है एक, 10 की घात प्लस में दो घातें यहाँ से निकल कर आ रही है, तो यहाँ से आप देखेंगे 3 हो गई, ये 4 हो गई, और ये 10 की घात माइनस तीन बट्टे से ऊपर जाएगी तो प्लस में, प्लस की हो गई 7, और यहाँ पर माइनस की 4 पड़ी है, माइनस की 12 पड़ी है। अब इसको हम जब कैलकुलेट करते हैं, जोड़ बाकी गुणा भाग, यहाँ से जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो देखिए मैं एक बार इसको गुणा कर लेता हूँ। 9 को इससे गुणा करेंगे 36 आ गया, 9 को 5 से गुणा करेंगे 45, 45 और 3 हो गया 48, 9 को 72, 72 और 4 हो गया 76, यहाँ पर 72 और 7 हो गया 79, और हम यहाँ पर 3 संख्या पहले पॉइंट पुट कर देंगे। इसको इससे गुणा करेंगे तो 32 आ जाएगा। यहाँ से जो घात है माइनस की हो गई 16, प्लस की है 7, तो 10 की घात माइनस नौ यहाँ पर रह जाएगा। अब यहाँ से हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास में जो ऊर्जा है उसकी वैल्यू, अ, निकल कर आएगी two point four five four eight into ten the power minus six joule. अब हमें इसके बी पार्ट में देखिए क्या पूछा गया है। बी पार्ट में हमें पूछा गया है कि प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा ज्ञात करनी है। तो प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, देखिए प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा, प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा स्मॉल you से लिखेंगे, जो कि कैपिटल यू बट्टे में कैपिटल वी के बराबर होगा।
चलिए यहाँ से u बराबर हमारे पास में क्या है, ये जो v है वो है आयतन, ये जो v है इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, ज़्यादा बेटर तरीके से हमें समझ आ जाए। हमारे पास में समांतर प्लेट संधारित्र है और उस समांतर प्लेट संधारित्र की जो ऊर्जा है वो होती है एक बट्टा दो सी इंटू वी स्क्वायर, और आयतन प्लेटों का क्षेत्रफल को उसकी डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास में आयतन आ जाएगा। क्लियर। अब यहाँ से आप देखेंगे स्मॉल you, यह है प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा, इसको हम ऊर्जा घनत्व भी कह सकते हैं। एक बट्टा दो, ये जो सी है इसकी वैल्यू हमारे पास में होती है A epsilon naught upon small D, तो ये हमने रख दी है A epsilon naught upon small D. V, V यहाँ पर विभवांतर है जिसको हम विद्युत क्षेत्र इंटू प्लेटों के मध्य डिस्टेंस से पुट कर सकते हैं, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा अपॉन ए इंटू डी पढ़ाई है। अब यहाँ से आप देखेंगे कि एक बट्टा दो तो ए डी पढ़ाई है, ए से ये ए कैंसिल हो गया, एप्सिलॉन नोट पढ़ाई है, ये डी यहाँ पर नीचे आएगा तो डी स्क्वायर हो जाएगा, इस डी स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाएगा। ये हमारे पास में ई और यू के मध्य रिलेशन आ चुका है, ऊर्जा घनत्व और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मध्य संबंध। हमें यदि इस स्मॉल you की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो तो हम इस ई का मान रख देंगे यहाँ पर, ई को हम we into, ई को हम वी अपॉन में डी की फॉर्म में भी पुट कर सकते हैं। तो एप्सिलॉन नोट वी बट्टे में डी, ये तो रिलेशन फाइंड आउट करना था, ये हमारे पास में सूत्र आ गया, इसकी वैल्यू हम पुट कर देते हैं। एक बट्टा दो, एप्सिलॉन नोट का मान होता है आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह, वी का मान होता है चार सौ, और ये जो डी है वो हमें दे रखा है two point five into ten the power minus three, और इसका भी स्क्वायर है। अब यहाँ से आप देखेंगे तो एक बट्टा दो गुणा में आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह, इसको हम इस तरीके से पुट कर दें, एक पॉइंट हटा दिए यहाँ से, एक जीरो लग जाएगा, पच्चीस का भाग हम यहाँ से लगा दें, इस दो जीरो के अंदर चला जाएगा चार बार में। तो देखिए यहाँ से चालीस इंटू चार है गया, चालीस इंटू चार हो गया एक सौ साठ, तो एक सौ साठ का स्क्वायर है तो एक सौ साठ गुणा एक सौ साठ आ जाएगा। दस की घात माइनस तीन बट्टे से ऊपर जाएगी तो प्लस तीन, दस की घात प्लस में छः आ गई। जब यहाँ से हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास में इस स्मॉल you की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी जीरो पॉइंट एक एक तीन जूल प्रति मीटर क्यूब। क्लियर। तो ये था हमारे पाठ्यपुस्तक का छब्बीसवां क्वेश्चन।